पिछले episode में आपने देखा था कि मिनी के एक कमरे के ससुराल में आए दिन कुछ ना कुछ दिक्कतें हो रही थी, लेकिन फिर भी मिनी सारे प्रॉब्लम्स को हैंडल कर रही थी। इसके साथ ही मिनी ये सारी बातें अपनी मम्मी को पता भी नहीं चलने दे रही थी। वहीं episode दो के अंत में आपने देखा था कि कमरे में पानी भर जाने के बावजूद भी सोमेश टाइम से घर नहीं आता। अब आगे। सभी घर वाले कमरे में पानी भर जाने के कारण घर के बाहर ही अपनी रात गुजारते हैं। जिस बात का डर था वही हुआ। आज यहीं बाहर रात बितानी पड़ेगी। सोमेश न जाने कहाँ है। चिंता मत कर बेटा, कहीं काम में फंस गया होगा, आ जाएगा। और इंतज़ार करते करते सुबह के पाँच बज जाते हैं और सोमेश घर आता है। अरे बेटा, तू आ गया? तू कहाँ था? भैया, आपने आने में इतनी देर क्यों लगा दी? देखिए, आपकी वजह से हम लोगों को बाहर सोना पड़ रहा है। वही तो सोमेश आपको सही टाइम पर आना चाहिए था। वैसे थे कहाँ आप?
अरे बहुत ज़रूरी काम आ गया था तो मुझे वहीं पर जाना पड़ा। अगर नहीं जाता तो बॉस मुझे काम से निकाल देते।
वही तो तुम दोनों समझती नहीं हो और बेवजह मेरे बेटे से सवाल पर सवाल पूछे जा रही हो दोनों। माँ, लेकिन देखिए तो किस तरीके से पूरी रात हमें घर के बाहर रहना पड़ा। वही तो।
मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरी वजह से आप लोगों को बहुत दिक्कत उठानी पड़ी।
नहीं बेटा, तेरी कोई गलती नहीं है। ऑफ़िस का काम ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, समझा? रुक, काम करना अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा अपना सेहत का भी ध्यान रखा कर।
हाँ माँ, अब तो पानी टंकी में खत्म हो गया होगा। चलो सब अंदर।
अंदर तो बुरा हाल हो गया है। हम्म, जाना तो पड़ेगा। सभी अंदर जाते हैं और हर चीज़ पानी से तर थी। कुछ देर बाद सोमेश जाकर प्लम्बर को लेकर आता है और वो नल ठीक कर देते हैं और साथ ही कमरे में भरे हुए पानी को कमरे से बाहर निकाल देते हैं।
मिन्नी, मुझे माफ़ करना, मेरी वजह से तुम्हें पता नहीं क्या क्या सहना पड़ रहा है।
हम्म, कोई बात नहीं। खैर ऐसे ही चार पांच दिन बीत जाते हैं और मिनी के एक कमरे वाले ससुराल में आए दिन और भी गड़बड़ होती ही रहती है। ज़्यादा ही बनती है ना ये अपने आप को। इसकी अकल तो मैं ठिकाने लाकर ही रहूँगी। हाँ तेरे कमर में दर्द हो रहा है ना, रुक जा। असली दर्द क्या होता है ये तो मैं तुझे बताकर रहूँगी। न जाने आज कात्यायनी को क्या हुआ था। वो चिल्लाकर मिनी को बुलाती है। क्या हुआ माँ जी? सुन बहू, जरा ये देख, कोने में जाला रह गया है, जरा इसे साफ़ कर दे। और हाँ, शाम को मेरे घर में मेरी दो सहेलियाँ आने वाली है, तो जरा घर के सारे काम फटाफट कर देना। जी सासू माँ। मिनी एक स्टूल के ऊपर चढ़ जाती है और जाला साफ़ करने लगती है। स्टूल ज़्यादा लंबा नहीं था, इसलिए उसे कोने कोने में पहुँचने में बहुत दिक्कत हो रही थी और ऊपर से उसके कमर में दर्द भी हो रहा था। हे भगवान, आह! अचानक मिनी लड़खड़ा जाती है और स्टूल से नीचे गिर जाती है। अरे अरे, हे राम, बहू, ज़्यादा चोट तो नहीं आई ना? नहीं माँ जी, ठीक हूँ। अच्छा तो फटाफट से सारे काम कर दे, बहुत दूर से आ रही है वो दोनों।
ठीक है माँ जी। मिनी की शादी के बाद पहली बार उनके घर में कोई मेहमान आ रहे थे, इसलिए वो नहीं चाहती थी कि कोई भी गड़बड़ हो। काम तो टाइम से करना ही होगा, वरना माँ जी की बहुत बेइज्जती होगी और मैं ऐसा नहीं होने दे सकती। बेचारी मिन्नी जैसे तैसे करके कमर दर्द को सहते हुए घर का सारा काम निपटा देती है। वहीं करीब दिन के तीन बज जाते हैं और कात्यायनी की दोनों सहेलियां बिंदु और नंदू भी घर आ जाती है। वाह कात्यायनी, तूने तो कमरे को बड़ा अच्छा सजा रखा है, एकदम मजा ही आ गया देख के। पहले तो तू अपने घर को कितना गंदा रखती थी। अरे कैसी बातें करी है बिंदु तू, अभी तक ज्यादा बोलने की आदत नहीं गई तेरी। अरे अब तो मेरा बुढ़ापा आ गया, अब तो मुझे और भी ज्यादा बोलने की आदत लग गई है। <laughs> सम सम। क्या क्या बोली? <laughs> अरे इसका मतलब है सेम टू सेम। अरे नंदू, तुझे इंग्लिश नहीं आती है तो तू इंग्लिश बोलने की कोशिश क्यों करती है? अरे कुछ दिन पहले ही तो मैंने इंग्लिश क्लास जान करी है, एक बार अंग्रेजी सीख लूं तब देखना तुम लोगों की कैसे बैंड बजाती हूँ। जान? <laughs> ज्वाइन कहना चाह रही है वो बेवकूफ। <laughs> हाँ वही वही। <laughs> क्या यार, तुम लोग तो हंसा हंसा कर मेरा पेट ही दुखा दोगे। अरे तो तू हंस ना, वैसे तेरी बहू बहुत अच्छी है, सारा काम करती है और नाश्ता पानी भी बहुत अच्छे से बना लेती है। हाँ वाकई में। हाँ ये क्या काम करती है, इससे ज्यादा काम तो हम किया करते थे अपने समय में। हम्म वो तो है यार, थोड़ा ठंडा जूस पीने को मिल जाता तो मजा ही आ जाता। हाँ हाँ क्यों नहीं, रुक जा। बहू सुन तो जरा, जाके मुन्ना की दुकान से चार गिलास अनार का जूस ले तो आ। ठीक है माँ जी। और हाँ उसी की दुकान से लेकर आना, किसी और की दुकान से मत लेकर आना। जी माँ जी। मिनी जूस लेने के लिए वहीं चली जाती है। अच्छा हुआ चली गई, यहाँ पर थी तो मैं खुलकर बात भी नहीं कर पा रही थी। वैसे तुम लोग इसकी ज्यादा तारीफ मत करो। अच्छा क्या कमी है इसमें वैसे? बिगड़ी हुई लड़की है ये। सुना है इसका पहले एक आशिक भी था जिसे इसने धोखा दे दिया, इसने तो उसे पागल ही बना दिया था। हाँ। हे राम, कात्यायनी ये क्या बोल रही है तू अपनी बहू के बारे में? वही तो, क्या ये बात सच है और तूने पता भी किया है क्या? अरे हाँ हाँ, मैंने सब कुछ पता किया है। तुम नहीं जानती हो कि किस खेत की मूली है ये। मेरे बेटे को तो मजबूरी में इससे शादी करनी पड़ी, वरना ऐसी लड़कियों को तो हम अपने घर की बहू तो क्या अंदर भी ना आने दें। अच्छा ये बात सच है, तो तेरी बहू वाकई में बहुत बेकार है। सही कह रही है, पता नहीं आजकल की लड़कियों को क्या हो गया है। हम्म, एक हम लोग हैं, देखो कितने सीधे साधे हैं, बचपन से अपने पूरे घर को संभाला करते थे, पता नहीं आजकल के लोगों को क्या हो गया है। खैर थोड़ी देर में मिनी जूस लेकर घर आ जाती है। माँ जी ये लीजिए जूस। हम्म, रख दे यहाँ। कुछ घंटे बीत जाते हैं और कात्यायनी की दोनों सहेलियां वहां से चली जाती है। वहीं शाम को कात्यायनी अपनी बहू को बुलाती है। बहू, आज खाने में क्या बनने वाला है? माँ जी, वो मैं कह रही थी कि क्यों ना हम आज कुछ बाहर से खा लें, क्योंकि मेरी कमर में बहुत दर्द हो रहा है। हम्म, मुझे लग ही रहा था कि तू कुछ ऐसे ही बोलेगी। अरे एक दिन ज़्यादा काम क्या कर लिया, तूने तो बहाना ही मारना शुरू कर दिया। नहीं बाजी, मैं बहाना नहीं मार रही हूँ। वाकई में कमर में बहुत दर्द हो रहा है। बाम लगाने से भी आराम नहीं मिल रहा है। थोड़ा आराम करने की ज़रूरत है। ओ हो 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 तो तेरे कहने का मतलब ये है कि हम तुझसे गधे की तरह काम करवाते हैं? नहीं माँ जी, मैंने ऐसा तो नहीं कहा। बस मैं ये कह रही हूँ कि मुझे थोड़ा सा आराम चाहिए। पहले तो तू अपने ससुराल वालों की बेइज्जती कर रही है और ऊपर से ज़ुबान पर ज़ुबान लड़ा रही है। नहीं माँ जी, आप गलत समझ रही हैं मुझे। चुप, मुझे तेरे हाथ का बना कोई भी खाना नहीं खाना। आज से मैं खुद ही खाना बनाऊँगी। चल हट अब यहाँ से, मुझे खाना बनाने दे। और कात्यायनी खाना बनाने के लिए चूल्हे के पास बैठ जाती है। माँ जी रुकिए ना, आप खाना क्यों बना रही हैं? मैंने कहा ना हम सोमेश को फ़ोन करके बाहर से कुछ मंगवा लेते हैं। नहीं, आज तूने मेरा अपमान किया है, मैं ये बात कभी नहीं भूलूँगी। पर माँ जी, मिनी अपनी सासू माँ को खाना बनाने से रोकने लगती है और इसी धक्का मुक्की में कात्यायनी अपनी बहू को ज़ोर के धक्का दे देती है। मिनी नीचे गिर जाती है। आह! अरे अरे! तभी वहाँ मिन्नी की ननद हेमा आ जाती है और उसे सहारा देकर उठाती है। भाभी उठिए, ज़्यादा चोट तो नहीं आई ना आपको? नहीं ननद जी। माँ, ये आपने क्या किया? आपने भाभी को धक्का क्यों दे दिया? बोलो। नहीं ननद जी, उन्हें ऐसे मत कहो आप। नहीं नहीं, डांटो, सब मुझे ही डांटो, सारी गलती तो मेरी ही है, और क्या? नहीं माँ जी, प्लीज़। माँ चुप हो जाइए, कभी कभी आप कुछ ज़्यादा ही बोल देती हैं। भाभी आप चलिए मेरे साथ। हेमा की बात सुनकर कात्यायनी मुँह बना लेती है। वहीं हेमा अपनी भाभी को पास के ही एक छोटे से क्लिनिक से चेकअप करवा के घर ले आती है। भाभी, अब आपको कैसा लग रहा है? हाँ, अब थोड़ा ठीक लग रहा है। आप आराम करो, खाना भैया ले आएँगे बाहर से, मैंने उनको फ़ोन कर दिया है। अच्छा नाना जी, आपका बहुत शुक्रिया। अरे भाभी, इसमें शुक्रिया कैसा, आप तो मेरी भाभी है ना। हम्म, आपकी जैसी ननद तो सबको मिले। तो थोड़ी देर में सोमेश भी खाना लेकर घर आ जाता है। कात्यायनी अभी तक मुंह बनाकर बैठी थी।
खाना ले आया हूँ, सभी लोग खाना खा लो।
मुझे नहीं खाना कोई तेरा खाना वाना। माँ, आप ऐसा क्यों बोल रही हो? माँ जी, आपने बहुत देर से कुछ भी नहीं खाया है, खाना खा लीजिए। नहीं, मैं खाना नहीं खाऊँगी तो नहीं खाऊँगी, बस।
आखिर हुआ क्या है माँ?
तेरी पत्नी कुछ ज़्यादा ही हवा में उड़ती है, मेरी बात तो सुनती ही नहीं है।
ऐसा क्या किया मिन्नी ने माँ?
मुझे कुछ नहीं बोलना, अब बस। माँ, बस भी करो। माँ जी, कोई गलती हो गई हो तो माफ़ कर दीजिए। कात्यायनी अपनी बहू को देखकर मुँह बनाती है। हाँ, बढ़िया ही नौटंकी। अचानक गेट खुलता है और मिनी देखती है कि उसकी माँ पूजा वहाँ आ गई है। सभी पूजा को देखकर चौंक जाते हैं, खासकर मिनी। माँ, आंटी आप?
सासू माँ।
तो क्या होने वाला है आगे? क्या मिनी की माँ ने उनकी सारी बातें सुन ली थी? और आखिर कात्यायनी अपनी बहू के बारे में ऐसा क्यों बोल रही थी? जानने के लिए देखिएगा एक कमरे का ससुराल का episode नंबर चार।